दोस्तों, आज की इस वीडियो में bihar d.el.ed entrance exam 13 जून 2023 को पूछे गए इंग्लिश के मोस्ट इंपॉर्टेंट 20 क्वेश्चंस करने वाले हैं। और आप लोग दोस्तों चेक कीजिएगा 20 में से कितने क्वेश्चंस का आंसर सही कर पाए आज के टेस्ट में, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। ये फर्स्ट क्वेश्चन दोस्तों सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट से पूछा गया है और बहुत ही ज्यादा आसान है। इस सेंटेंस में आपको डैश के स्थान पर बताना है इनमें से कौन सा हेल्पिंग वर्ब यूज होगा। तो देखो गाइस, ग्रामर का रूल हमारा क्या कहता है कि जब भी किसी सेंटेंस में हम हेल्पिंग वर्ब या मेन वर्ब यूज करते हैं तो उस सेंटेंस के सब्जेक्ट के नंबर के अकॉर्डिंग करते हैं। अगर हमारा सब्जेक्ट प्लूरल नंबर में है, मतलब बहुवचन में है, तो हम प्लूरल हेल्पिंग वर्ब या मेन वर्ब यूज करेंगे। और अगर हमारा सब्जेक्ट जो है वो सिंगुलर है तो सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब या मेन वर्ब यूज करेंगे, ठीक ना। तो यहाँ पर हमारा सब्जेक्ट प्लूरल है या सिंगुलर, ये कैसे पता चलेगा? तो इसके लिए हमारा सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का रूल नंबर 1 लागू होता है। रूल नंबर 1 हमारा क्या कहता है कि जब भी दो सिंगुलर नॉन एंड कंजक्शन से कनेक्ट हो, मतलब जब भी दो सिंगुलर नॉन एंड कंजक्शन से कनेक्ट होकर किसी सेंटेंस में एज अ सब्जेक्ट के रूप में प्रयोग होता है और उससे दो अलग-अलग व्यक्ति, दो अलग वस्तु, दो अलग पदार्थ का बोध हो, तो वो जो सब्जेक्ट है ना वो हमारा एज अ प्लूरल के रूप में प्रयोग होता है, क्योंकि यहाँ पर दो अलग-अलग व्यक्ति, वस्तु और पदार्थ की बोध हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हम आर लगाएंगे, याद कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Select the most appropriate option to change the sentence from direct speech to indirect speech. Direct को आपको इनडायरेक्ट में चेंज करना है। तो रूल नंबर 1 हमारा क्या कहता है दोस्तों कि अगर रिपोर्टिंग स्पीच जो इन्वर्टेड कोमा के बाहर होता है, ठीक ना, अगर रिपोर्टिंग स्पीच पास्ट इंडेफिनिट में है, ठीक ना, पास्ट इंडेफिनिट में है और उसके साथ जो कनेक्ट होता है रिपोर्टेड स्पीच जो इन्वर्टेड कोमा के अंदर होता है, अगर ये सिंपल प्रेजेंट में है तो ये सिंपल पास्ट में चेंज हो जाएगा। अगर प्रेजेंट इंडेफिनिट में है तो पास्ट इंडेफिनिट में हो जाएगा, प्रेजेंट परफेक्ट में है तो पास्ट परफेक्ट में हो जाएगा। इस तरीके से चेंज होता है। अगर प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में है तो पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में चेंज हो जाएगा। तो देख लीजिए, Shiva is very kind to animals, ये प्रेजेंट सिंपल प्रेजेंट में है तो देख लीजिए यहाँ पर आप लोग सिंपल पास्ट में चेंज हो गया। लेकिन यहाँ पर ये हमसे नहीं पूछा गया, यहाँ पर हमें हमसे हेल्पिंग वर्ब पूछा गया है, मतलब कि रिपोर्टिंग जो स्पीच का जो वर्ब होता है जिसे हम रिपोर्टिंग वर्ब कहते हैं, ये किस में चेंज हो जाएगा, तो ये भी पास्ट में चेंज हो जाएगा, सिंपल सी बात है। तो देखो ऐसे यहाँ पर जो है ना, जो नहीं होगा उसको पहले हम हटा देते हैं। टेल्स नहीं होगा क्योंकि पास्ट का वर्ब आएगा, सेज नहीं होगा, उसके बाद आस्क देम, देम क्या होगा, देखिए आस्क देम इसलिए नहीं होगा क्योंकि दोस्तों देम जो होता है ना, ये दे का ऑब्जेक्टिव केस होता है और दे जहां पर एक से ज्यादा व्यक्ति होता है उसके लिए यूज किया जाता है। अब शिवा तो यहाँ पर एक ही है तो इसके लिए दे थोड़ी ना यूज होगा, ही यूज होगा और ही का ऑब्जेक्टिव केस हिम होता है, तो बी भी नहीं होगा। अब दोस्तों ऑप्शन डी जो बचा ना, यही हमारा करेक्ट आंसर होगा। देखिएगा मैं आपको रूल बताता हूं। जब भी रिपोर्टिंग स्पीच सैड हो, S A I D, said हो, तो आपको इसको पता है किसमें चेंज करना है, सैड में ही, इसमें कोई चेंजेस नहीं होगा। लेकिन अगर आपका रिपोर्टिंग, मतलब रिपोर्टिंग स्पीच के अंतर्गत जो रिपोर्टिंग वर्ब होता है, अगर ये सैड टू में है, ठीक ना, सैड टू में है, तो ये टोल्ड में चेंज हो जाता है। देखिए रूल मैं आपको बताता हूँ। देखिए यहाँ पर मैं आपको शो करता हूँ, देखिए ये पढ़िएगा, direct and indirect speech already हम कर चुके हैं। से सैड को इनडायरेक्ट स्पीच में यथावत रहने दे, इसमें कोई चेंजेस नहीं होता है। लेकिन अगर रिपोर्टिंग वर्ब, ठीक है, जो रिपोर्टिंग स्पीच में यूज होता है, ये अगर से टू हो तो टेल में बदले और सैड टू हो तो टोल्ड में बदले। लेकिन वहां पर तो सैड के बाद टू तो है नहीं, तो टू वहां पर मिस, मिसिंग है, ठीक है ना, टू वहां पर लगा होना चाहिए, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। यहाँ पर सैड टू लीना होगा, तो इसलिए हमारा टोल्ड अस होगा इसका सही आंसर। आगे बढ़ते हैं, select the alternative which best express the meaning of the items और फ्रेज। देखिए कम अक्रॉस का मतलब होता है दोस्तों अचानक मिलना, संयोगवश मिलना, ठीक है ना। तो इसका सही आंसर क्या होगा देख लीजिए, ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। Complete the sentence using appropriate option. हाँ, ये जो है इसमें आपको बताना है हेल्पिंग वर्ब कौन सा यूज होगा। तो पहचानने का सिंपल सा तरीका है, आप उस सेंटेंस का जो है ना टेंस चे-, चेक कर लीजिए किसमें है और उसी के अकॉर्डिंग आप हेल्पिंग वर्ब यूज कर सकते हो। जैसे I dash the medicine as prescribed by the doctor for a week now, ठीक ना, फॉर अ वीक नो। अब दोस्तों एक चीज हमें यहाँ पर पता चल रहा है कि ए वीक नो, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर समय का बोध हो रहा है, जो अवधि का बोध हो रहा है। तो जहां पर अवधि समय का बोध होता है वैसे सेंटेंसेस चाहे तो वो प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस होगा या पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस होगा, ठीक है, इन्हीं में से कोई एक हो सकता है। तो हम चेक कर लेते हैं। पहले देखिए, पहले हम क्या करते हैं, जो नहीं हो सकता, जो यहाँ पर नहीं यूज होगा उसको हटा देते हैं, ठीक है ना। तो टेक्स ये नहीं होगा क्योंकि प्रेजेंट इंडेफिनिट में यूज होता है और आई के साथ singular help, singular main verb use नहीं होता है, प्लूरल होता है, ये अपवाद है। उसके बाद देखिए सी भी यूज नहीं हुआ क्योंकि दोस्तों हैव के बाद हैड और फिर बिन टेकिंग ब्रेकफास्ट, ये कोई प्रेजेंट नहीं, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में ऐसा कोई हेल्पिंग वर्ब यूज होता है और नहीं पास्ट में। अब ए और डी में से डिसाइड करना है, तो would have taken the medicine, देखिए ऑप्शन ए भी गलत है, ये भी नहीं होगा क्योंकि प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में एस इस टाइप के वर्ड्स यूज नहीं होता और ना ही फ्यूचर परफेक्ट में होते हैं, ठीक ना, और ये भी पास्ट में है फ्यूचर का, विल का वुड, तो ये होगा नहीं। ऑप्शन डी होगा हमारा सही answer. Next question condition sentence से पूछा गया है। तो देखो guys, if, as soon as, until, unless, as long as, इनसे जो कनेक्ट होता है हमारा सेंटेंस उसे हम सबऑर्डिनेट क्लॉज कहते हैं, क्योंकि एज सुन एज, if ये सारे सबऑर्डिनेट कंजक्शन होते हैं, इसलिए कहते हैं इसको। तो यहाँ पर आपको बताना है कौन सा हेल्पिंग वर्ब यूज होगा। तो पहचानने का तरीका यह है कि उसके साथ जो सेंटेंस कनेक्ट है ना उसका आप टेंस चेक कर लीजिए। अब ये प्रिंसिपल क्लॉज है और इसमें देखेंगे तो वुड यूज हुआ है, तो आपको पता चल गया कि ये जो इफ क्लॉज जो है हमारा साथ में कनेक्ट, इसमें भी कोई पास्ट का हेल्पिंग वर्ब यूज होगा। अगर विल होता तो प्रेजेंट का होता हेल्पिंग वर्ब यूज। तो देख लेते हैं क्या होगा, जो अप्रोप्रिएट है वही लगाएंगे, तो जो नहीं हो सकता उसको हम हटा देते हैं। ऑप्शन डी नहीं हो सकता, ठीक है ना, और ऑप्शन सी भी नहीं हो सकता, ऑप्शन बी भी नहीं होगा, ऑप्शन ए ही इसका सही आंसर होगा, ठीक है ना। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए ये सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट से पूछा गया है, neither she nor I dash at home. तो इसमें जो हमारा हेल्पिंग वर्ब यूज होगा ना, ये नजदीक वाले सब्जेक्ट के अनुसार होगा। तो नजदीक वाला हमारा सब्जेक्ट I है, ठीक ना, तो आई के साथ दोस्तों आपको पता है वॉज ही आता है, ठीक ना, तो यहां पर ऑप्शन ए सही होगा। यहां पर आप लोग पढ़ भी सकते हैं, यदि दो सब्जेक्ट को नाइदा नोर आइदा और not only but also nor और नन बट से जोड़ा जाए तो वर्ब नजदीक वाले सब्जेक्ट के अनुसार प्रयोग होना चाहिए। अगर नजदीक वाला सब्जेक्ट सिंगुलर है तो सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब यूज करेंगे, अगर प्लूरल है तो प्लूरल हेल्पिंग वर्ब यूज करेंगे। देख सकते हो यहाँ पर हैज यूज हुआ और यहाँ पर हैव। और रूल नंबर थ्री, इनसे भी बहुत सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, इन्हें भी आप लोग पढ़ लीजिएगा। Next question, fill up the blank with correct option. ये आपका प्रीपोजिशन से पूछा गया है। देखिए my father is, अब यहाँ पर दोस्तों जो प्रीपोजिशन यूज होगा ना वो अंडर यूज होगा। क्यों अंडर यूज होगा? क्योंकि दोस्तों से कम के अर्थ में होता है। अब ऑन लगाएंगे तो पर बिल्कुल भी ऑन प्रीपोजिशन यहाँ पर यूज नहीं हो सकता, नहीं आफ्टर यूज होगा, नहीं ऑफ होगा, अंडर होगा। मतलब my father is under sixty, sixty से कम एज के है, यहाँ पर इस अर्थ में हो रहा है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन भी दोस्तों कंडीशनल सेंटेंसेस से पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर एट करते हैं। आपको इसमें हेल्पिंग वर्ब बताना है कौन सा यूज होगा। तो पहचानने का तरीका मैंने आपको बताया। जैसे मान लीजिए ये वाला प्रिंसिपल क्लॉज है जिसमें हेल्पिंग वर्ब यहाँ पर नहीं दे रखा है और उससे जो कनेक्ट है ये हमारा सबऑर्डिनेट क्लॉज है, क्योंकि ये सबऑर्डिनेट कंजक्शन से कनेक्ट है। तो इसका टेंस चेक कर लीजिए और इसके अकॉर्डिंग आप यूज कर लीजिएगा, ठीक है, यही तो तरीका है। तो देख लेते हैं, if they have enough time this afternoon, ये हमारा प्रेजेंट मतलब सिंपल प्रेजेंट का है ये वाक्य, ठीक ना। हैव अगर उसके पास काफी समय होता, तो यहाँ पर साफ पता चल रहा है कि सिंपल हमारा प्रेजेंट का है, तो इसमें जो है ना विल का ही यूज होगा, वुड का यूज नहीं होगा। तो I hope आप लोग समझे होंगे। यहाँ पर Maya and Reshma will visit To you in the hospital if they have enough time this afternoon, option C होगा। अगर यहाँ पर मान लीजिए सिंपल पास्ट होता, अगर हमारा सबऑर्डिनेट क्लॉज पास्ट परफेक्ट में होता, तब हम वुड का यूज करते हैं।
His eyes are red dash tears. अब दोस्तों उनका जो आंख है ये लाल क्यों है? टीयर्स के कारण। तो कारण के लिए से के अर्थ में विथ प्रीपोजिशन का यूज किया जाता है, ठीक ना। वैसे
Number of rooms in this school dash 50, ये क्वेश्चन दोस्तों सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट्स पूछा गया है। आपको बताना है यहाँ पर सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब यूज होगा या प्लूरल। तो पहले हम इसका रूल समझते हैं, हमारा सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का रूल क्या कहता है, पढ़िएगा यहाँ पर आप लोग ध्यान से। द नंबर ऑफ का प्रयोग एक निश्चित संख्या के अर्थ में होता है, इसके बाद नॉन जो है ना हमेशा प्लूरल प्रयोग होता है तथा इसका प्रयोग सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में होने पर इसके साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होता है, ठीक ना। देख लीजिए द नंबर ऑफ, उसके बाद आएगा हमारा नॉन तो प्लूरल, लेकिन जो हेल्पिंग वर्ब आएगा वो सिंगुलर आएगा, ठीक है ना। तो यहां पर इसका सही आंसर क्या होगा, इज आएगा यहां पर, ठीक है ना। लेकिन ज्यादातर स्टूडेंट उन्हें क्या लगता है कि यार रूम्स तो यहाँ पर प्लूरल है, जिन्हें रूल नहीं पता वो प्लूरल हेल्पिंग वर्ब लगा देते हैं। और एक और रूल समझ लीजिए, क्योंकि इन दोनों रूल से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं। देखिए a number of, a large number of, a great number of या लार्ज नंबर्स ऑफ का प्रयोग बहुत मतलब अनिश्चित संख्या के अर्थ में होता है। इसके बाद नॉन जो आएगा यह भी प्लूरल में ही होगा, है ना, ठीक है ना। तथा इसका सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में प्रयोग होने पर इसके साथ प्लूरल वर्ब का प्रयोग होता है। अगर ए नंबर ऑफ आए तो आपको ध्यान रखना है कि प्लूरल हेल्पिंग वर्ब यूज करना है, ठीक है ना। यहाँ पर ये गलत है क्योंकि यहाँ पर सिंगुलर किया गया है, लेकिन द नंबर ऑफ आए तो सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब यूज करना है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, देखिए ए नंबर ऑफ के बाद और द नंबर ऑफ के बाद नॉन तो हमेशा प्लूरल आएगा, लेकिन ए नंबर ऑफ के बाद जो हमारा हेल्पिंग वर्ब यूज होगा वो प्लूरल होगा और द नंबर ऑफ के बाद हेल्पिंग वर्ब सिंगुलर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, fill up the blank with correct option. Many words can be seen outside the window. बहुत सारे जो है वर्ड्स देखे जा सकते हैं विंडो के आउटसाइड में। डू यू लाइक वर्ड्स, यहाँ पर देखिए पूछा जा रहा है तो क्वेश्चन मार्क का साइन लगता है, आपको पता है। साइन आप लोग याद कर लीजिएगा क्योंकि पंक्चुएशन मार्क से दो क्वेश्चन आपके आते हैं। देख लीजिए, एक ये और एक ये आया है ना, मैं आपको बता देता हूँ। देखिए ये होता है दोस्तों हमारा सेमी कोलोन, ठीक है ना, और ये होता है हमारा हाइफन मतलब योजक चिन्ह दो वर्ड्स को जोड़ने के लिए, और ये होता है हमारा पंक्चुएशन मार्क्स, और ये होता है हमारा आपको पता है क्वेश्चन मार्क। आगे बढ़ते हैं, select the alternative which best express the meaning of the items और फ्रेज। एट द एलेवेंथ आवर मतलब एट द लास्ट मोमेंट, इसका अर्थ होता है मतलब अंतिम क्षण में, इसका मतलब होता है, तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा। Combine, combine the following pairs of sentence into one simple sentence. One simple sentence में इसको कंबाइन करना है। देख लीजिए, Robin is my friend, he is a journalist, इसमें कॉमा का यूज करेंगे, ठीक है ना। देखते हैं क्या हो सकता है।
Robin my friend is a journalist, option B इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में डायरेक्ट स्पीच को आपको इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करना है। तो देखो गाइस, इसमें आपको दो चीजें चेंज करना है, एक तो इसका पर्सन चेंज करना है और दूसरा इसका टेंस चेंज करना है, ठीक है ना। तो पर्सन कैसे चेंज होता है ये मैं आपको बता देता हूँ। जैसे आप मान लीजिए आप हैं और आपका एक फ्रेंड है, दोनों आप एक साथ बैठे हैं, ठीक ना। आपके फ्रेंड ने जो बात कही है उसी बात को आपको किसी थर्ड पर्सन, किसी तीसरे व्यक्ति को बताना है। तो वहां पर जो है ना, आपके दोस्त ने जो कहा है कि जैसे मैं कल जो है घर पर नहीं था जब तुम आए थे मुझे बुलाने, तो उन्होंने अपने लिए मैं यूज़ किया है, आई यूज़ किया है। अब आप किसी तीसरे व्यक्ति को बताओगे यार वो तो घर पर नहीं था, तो यहाँ पर आपने आई के स्थान पर वह का यूज़ किया ना, किया ना उसके लिए, देख लीजिए। तो ये थर्ड पर्सन इस तरीके से चेंज होता है। तो आई जो है यहाँ पर एक है, वन, एक व्यक्ति है कृष्णा, तो यहाँ पर ही में चेंज हो जाएगा, ठीक है ना। अब टेंस कैसे चेंज होता है, तो टेंस चेंज करने का रूल क्या है कि रिपोर्टिंग स्पीच अगर ये पास्ट इंडेफिनिट में है, ठीक है ना, और उसके साथ कनेक्ट रिपोर्टेड स्पीच जो इन्वर्टेड कोमा के अंदर है, अगर ये सिंपल प्रेजेंट में है तो सिंपल पास्ट में हो जाएगा। अब यहाँ पर मे मॉडल वर्ब यूज किया गया है तो इसको पास्ट में चेंज कर दीजिए माइट में, बस यही तो करना है। और टुमारो का नेक्स्ट डे में चेंज हो जाता है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन डी होगा। Krishna said that he might leave the next day. यहाँ पर आप लोग पढ़ भी सकते हो कि पर्सन कैसे चेंज होता है, देख लीजिए यहाँ पर आप लोग आई जो है ये थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट में चेंज हो गया है, देख सकते हो आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों काफी आसान है, अगर आपको इनका मीनिंग पता है ना कि डिस्पाइट का मीनिंग क्या होता है, देन का मीनिंग क्या होता है, तो इजीली आप बता दोगे। देखिए डिस्पाइट का मतलब होता है के बावजूद, देन का मतलब होता है तब, वेन का मतलब होता है जब, जिस समय, और अनलेस का मतलब होता है जब तक नहीं के अर्थ में, ठीक ना। तो सेंटेंस पढ़ते हैं और एक एक जो है यहाँ पर कंजक्शन यूज करके देखते हैं कि क्या आता है meaning. The student ran to the field dash they heard that there was a Nescafe truck giving away free ice cold coffee. तो डिस्पाइट का यूज नहीं होगा, के बावजूद दे हर्ड ये तो होगा नहीं, देन तब नहीं होगा, अनलेस जब तक नहीं हो ये भी यूज नहीं होगा, वेन होगा। The student ran to the field when they heard that there was Nescafe, जब उन्होंने सुना, ठीक है, जिस समय उन्होंने सुना तब वो जो है रैन किए टू द फील्ड, दौड़े। Pick out non finite verb in the given sentence. इस सेंटेंस में कौन सा वर्ब नॉन फाइनाइट है ये आपको बताना है। तो देखो गाइस, नॉन फाइनाइट वर्ब हमेशा किसी सेंटेंस में एज अ सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट के रूप में प्रयोग होता है, कभी भी non finite verb as a main verb के रूप में प्रयोग नहीं होता है। पहला तरीका पहचानने का। दूसरा तरीका यह है कि जो नॉन फाइनाइट वर्ब होते हैं ना, वो देखने में लिखने में वर्ब ही होता है, लेकिन यूज कभी भी मेन वर्ब के रूप में नहीं होता है, ठीक ना। दूसरा तरीका। तीसरा तरीका पहचानने का यह है कि नॉन फाइनाइट वर्ब प्रकार आप समझ लीजिए। पहला होता है दोस्तों टू प्लस में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। इस तरीके का अगर आपको वर्ब देखने को मिले तो ये नॉन फाइनाइट वर्ब होगा। मतलब पहला होता है इन्फिनेटिव, दूसरा होता है जेरन, मतलब वर्ब की I N G form, ठीक है ना, ये प्रकार है तो नॉन फाइनाइट वर्ब ही कहेंगे। और तीसरा होता है वर्ब की थर्ड फॉर्म, मतलब ऐसे वर्ब होंगे जो वर्ब के थर्ड फॉर्म में होंगे, जिससे, जिसमें जो है ना फिफ्टी परसेंट जो है मतलब विशेषण का भी गुण विद्यमान होगा, ठीक ना। लगेगा कि यार ये विशेषण भी हो सकता है, किसी चीज की विशेषता बताएगा और नॉन के पहले प्रयोग होगा। तो देख लीजिए द फ्राइटेन, फ्राइटेन ये जो वर्ब आप देख रहे हैं ये वर्ब की थर्ड फॉर्म में है। थर्ड फॉर्म जो होता है ना नॉन फाइनाइट्स वर्ब का, वो होता है participle. Non finites verb already हम कर चुके हैं, क्लासेस नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में वीडियोस मिल जाएगा। वर्ब की थर्ड फॉर्म में है, है ना, और एज ए एडजेक्टिव के रूप में भी यूज हुआ है। देख लीजिए बॉय का यहाँ पर थोड़ा कुछ इसके बारे में जानकारी दे रहे हैं, तो आप लोग समझ गए कि ये जो हमारा नॉन फाइनाइट्स वर्ब है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, select the alternative which best express the meaning of the items और फ्रेज कुक एंड बुल स्टोरी। इसका क्या मतलब होता है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों कुक एंड बुल स्टोरी का मतलब होता है ए फैंसीफुल अनलाइकली स्टोरी, ठीक है ना, मनगढ़ंत कहानी, झूठी कहानी कह सकते हैं या काल्पनिक कहानी इसका मतलब होता है। Which one is the symbol of braces curly bracket. देखिए कर्ली ब्रैकेट ये होता है, ये तो आपको पता ही है, ठीक है ना, कर्ली ब्रैकेट। आगे बढ़ते देखिए आपको मैं बता देता हूं, ये होता है हमारा कर्ली ब्रैकेट, ये होता है दोस्तों हमारा स्मॉल ब्रैकेट और ये होता है हमारा बिग ब्रैकेट। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया है दोस्तों, the police arrested some thieves last night. इसको आपको पैसिव वॉइस में चेंज करना है, ठीक है ना, ये एक्टिव वॉइस में है। तो पैसिव वॉइस जब हम बनाते हैं तो एक्टिव वॉइस का जो ऑब्जेक्ट होता है ना वो सब्जेक्ट बन जाता है। तो देख लीजिए इसका ऑब्जेक्ट क्या है, थीव्स जो है ये ऑब्जेक्ट है, ठीक है ना। तो हम यहाँ पर थीव्स को एज ए सब्जेक्ट यूज करेंगे पैसिव वॉइस में। अब थीव्स यहाँ पर प्लूरल नॉन है हमारा, ज्यादा यहाँ पर थीव्स है, एक नहीं है, ठीक है ना, क्योंकि प्लूरल है, थीफ होता है एक के लिए। अब यहाँ पर थीव्स है, अब इसके अकॉर्डिंग हम हेल्पिंग वर्ब यूज करेंगे। तो ये पास्ट में है तो पास्ट का हेल्पिंग वर्ब यूज होगा और थीव्स के लिए हम वर यूज करेंगे, ठीक है। तो थीव्स वर, अब उसके बाद वर्ब के थर्ड फॉर्म आएगा, तो थीव्स वर अरेस्टेड, ठीक है ना, thieves were arrested by the police last night, या लास्ट नाइट पहले भी लगा सकते हो, बात वही है। देख लेते हैं कौन सा होगा। Last night some thieves were arrested, हाँ सम भी आएगा ना सब्जेक्ट के रूप में, some thieves were arrested by the police, option D सही होगा। बाकी सी गलत है क्योंकि इसमें हैज बीन यूज किया गया है, बी भी गलत है क्योंकि बीइंग यूज हुआ है, बीइंग कंटिन्यूअस वाले में यूज होता है, और ए भी गलत है। आगे बढ़ते हैं, pick out non finite verb in the given sentence. Non finite verb कौन सा है? तो देखो पता चल गया आपको, इन्फिनिटिव, जेरन और पार्टिसिपल ये नॉन फाइनाइट वर्ब होते हैं और यूज हमेशा एज ऑब्जेक्ट या सब्जेक्ट के रूप में होगा। तो यहाँ ऑब्जेक्ट के रूप में आप लोग देख लो टू सो हुआ है क्योंकि वांट तो यहाँ पर एज अ मेन वर्ब के रूप में हुआ है, टू सो एक ये हो गया, उसके बाद हाउ टू ऑपरेट यहाँ पर हो गया, तो दोनों है यहाँ पर, ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा, ठीक है ना, क्योंकि किसी सेंटेंस में एज अ मेन वर्ब के रूप में एक ही वर्ब यूज होता है, बाकी अगर वर्ब आए तो वो हमेशा जेरन, पार्टिसिपल या फिर वो इन्फिनेटिव होगा, देख सकते हो आप लोग, और उसी का प्रकार है नॉन फाइनाइट वर्ब का ही।